दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मांगदर्शन फार सिविल सर्विसेज में, मैं अनुराग शोधरी दोस्तों प्रारंभिक परिच्छा को ध्यान में रखते हुए, हम मांगदर्शन क्विक रिवीजन सिरीज प्रस्तुत कर रहे हैं जिसके अंतरगत महतवपूर्ट अथ्यात्मक प्रशनों का रिवीजन फार्म में प्रस्तुत किया जा रहा है ये प्रशन देखने में तो आपको आसान लगेंगे, लेकिन निगेटिव मार्किंग को देखते हुए, आसान प्रशनों को भी दोहराना बहुत जरूरी है ताकि किसी गलती से बचा जा सके, तो आईए शुरू करते हैं मार्क दर्शन क्विक रिवीजन सिरीज भूगोल पार्ट टू पहला प्रशन है कि खैबर दर्रे से कौन से दो देश जुड़े हुए हैं खैबर दर्रे से कौन से दो देश जुड़े हुए हैं तो खैबर दर्रे से जुड़े हुए हैं अफगानिस्तान और पाकिस्तान अफगानिस्तान और पाकिस्तान और पाकिस्तान आप याद रखेगा अफगानिस्तान और पाकिस्तान दूसरा प्रश्न है कि निम्र में से किस नदी को बिहार का सोक कहा जाता है बहुत पहले से हम ल वारत और चेन के बीच ब्यापार बढ़ाने के लिए पुनह खोला गया था तो ना थूला दर्रा को 2006 के लगभग पुनह खोला गया था ब्यापार गत्विधियों को बढ़ाने के उद्देशे से किस नदी को उलीषा का सोग कहा जाता है बिषार का सोग कोशी को क्योंकि ये हमेशा बारिस के सीजन में अपना मार्क परिवर्टित करती है और बाढ़ से काफी जादे जन्धन के नुकसान होता है उसी प्रकार से उडिक्सा का सोक महानदी को कहा जाता है अगला प्रेश्ण है कि प्रिथवी के किस भाग में निकिल और लोहे की प्रधानता है निकिल और लोहे की प्रधानता वाला भाग प्रिथवी का है निफे N.I.F.E. निकिल और लोहा अगला प्रश्ण है कि किस पर्वती दर्रे से होकर भारती तिर्थ यात्री मानसरोवर जील तथा कैलास मानसरोवर पर्वती घाटी के दर्षन हे तु जाते हैं इंपर्टेंट है कभी भी पूछा जा सकता है क्योंकि कैलास मानसरोवर यात्रा हर साल होता है तो इसमें आपको याद रखने की जुरत है कि किस परवती दर्रे से होकर भारती तिर्थ यात्री कहलास मानसरोवर की यात्रा पे जाते हैं वो लिपुलेख दर्रा है लिपुलेख दर्रा याद रखेगा अगला प्रश्न है कि तिबबत में मानसरोवर जहील के पास किस नदी कुल अच्छांसो की संख्या कितनी है शुरुवाती प्रश्ण है जब हम लोग भुगोल शुरुवात करते हैं लेकिन कभी-कभी हम गल्ती कर सकते हैं इसलिए याद रखिएगा कुल अच्छांसो की संख्या 180 है अगला प्रश्ण है कि बिसुका सबसे बड़ा नदी द्विप माजुली का निर्मार करने वाली नदी का उनसी है माजुली नदी द्विप है और इसको एक जिले का दर्जा दे दिया गया है ये ब्रह्मुपुत्र नदी पे है पिर्थवी के उत्तरी एवं दच्छिडी द्रू को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है पिर्थवी के उत्तरी और दच्छिडी द्रू को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है देशांतर रेखाएं होती है पिर्थवी के उत्तरिय और दच्चिड़ी ध्रो को मिलाने वाली रिखाएं अस्थल मंडल से आप क्या समझते हैं अगर जो प्रशन आता है कि अस्थल मंडल से क्या तात परे है तो अस्थल मंडल पिर्थवी की बाह पपड़ी को अस्थल मंडल कहा जाता है अगला प्रश्ण है कि बोस्निया का सबसे प्रमुख परवत कौन सा है किसी भी देश का प्रमुख परवत पोश सकता है तो बोस्निया का प्रमुख परवत कौन सा है ये डिनेरिक आलपस है डिनेरिक आलपस बोस्निया का प्रमुख परवत है कोला प्रायदीप निल्वखित में से किस देप में इस्थित है कोला इंपर्टेंट है कोका कोला से अबयाद रख सकते हैं कोला प्रायदीप रूस में इस्थित है अगला प्रेशन है कि छोटा नागपूर पठारी प्रदेश का सबसे प्रमुख नगर कौन सा है छोटा नागपूर पठारी प्रदेश का सबसे प्रमुख नगर राची है जो की बर्तमान में जारखंड की राजधानी भी है कोचीन का जुड़वा नगर कौन सा है ये जीके का कोश्चन है लेकिन रिवीजन के अंतरगत इसको भी देखना जरूरी है कभी कभी मिस कर जाता है दिमाग से कोचीन का जुड़वा नगर एरना कुलम है कोचीन का जुड़वा नगर कौन सा है तो ये एरना कुलम है बिस्व का एक मात्र हिंदु राष्ट कौन सा है तो नेपाल है बिस्व का एक मात्र हिंदु राष्ट पृत्वी की अनुमानित आयू निम्लखित में से कितने वर्स है पृत्वी की अनुमानित आयू ही है अनुमान ही लगा सकते हैं ये 400 करोड वर्स है, विभिन कार्मन डेटिंग और विभिन चट्टानों की आई से पता लगा जा सकता है, काफी हद तक अनुमान लगाया गया है, तो प्रित्वी की अनुमानिता है लगभग 400 करोड वर्स है, वर्स 1902 में, वर्स 1902 में भारत की सबसे पहली जल्विदुद पर्योजना कहां शुरू की गई थी, तो ये सिव समुद्रम जल्विदुद पर्योजना जो कावेरी नदीपे है, वहाँ पे शुरू की गई थी, 1902 में, अगला प्रेश्ण है कि भारत में सरुपर्थम कोईला उत्खनन किस अस्थान पे प्रारम किया गया था, रानी गंज में सबसे पहले कोईला उत्खनन प्रारम किया गया था, एक प्रेश्ण है, थोड़ा सा आपके सोचने पे निर्भर करता है, निम्नखित में से किस की ब्रिध्धी प्रतिसत में देश में सबसे तिब्रगत से हो रही है, तो वो आफसन दिया रहेगा, लेकिन महिला साच्छर्ता में, वर्तमान में अगर जो ये कहता है, पुरुख साक्षर्ता में ब्रिध्धी हो रही है, और महिला साच्छर्ता में या लिंगान उपात में ब्रिध्धी हो रही है, तो सरवाधिक ब्रिध्धी इन में से महिला साच्छर्ता के महिला साच्छर निम्खित में से कौन सी महराष्ट में इस्थित नहीं है ये पूछ रहा है अमरनाथ की गुफाएं तो ये महराष्ट में नहीं है अमरनाथ की गुफा जैसा कि आप जानते हैं जम्बू कस्मीर में है अमरनाथ यात्रा भी सरकार द्वारा प्रयाजित की जाती है और कलसुब पाई और ग्वाल पाहरिया ये सब महराष्ट में हैं बिजों का सबसे उुचा ज्वाला मुखी परवत कोटोपैकसी कहां पर इस्थित है सबसे उचा जो अला मुखी परवत ये फिलिपिन्स में इस्थित है निम्रखित में से किस छेत्र में सरवाधिक पसवों का मांस उत्पादित किया जाता है कौन सा छेत्र है तो ये पंपास घास के परदेश है वहाँ पर अर्जेंटीना जो है अर्जेंटीना में पंपास छेत्र पाए जाता है यहाँ से सरवाधिक पसवों का मांस उत्पादित किया जाता है अगला प्रेशन है कि यदि पिर्थवियों मंतरी चिकी 20 से वाई मंडल को हटा दिया जाए तो आस्मान का रंग काला होगा क्योंकि वाई मंडल जो है वो प्रकास के परकेड़न और प्रवावरतन अपवरतन के कारण इसका कलर चेंज होता है लेकिन यदि वाई मंडल को हटा दिया जाए तो उसका रंग काला दिखाए देगा कौन सी नदी पच्छिपाद डेल्टा बनाती है कौन सी नदी पच्छिपाद डेल्टा बनाती है तो ये मिसी सीपी मिसी सीपी नदी है जो पच्छिपाद डेल्टा बनाती है सुमेलन करना है तो iron जो है वो iron anthracite से नहीं है iron का आयस्क होता है hemidite anthracite koile की उच्छ किस्म की प्रजाति होती है anthracite सेरी कल्चर निम्रखित मैं से किसके उद्ध बाधन से संबंधित है तो सेरी कल्चर आप लोग जानते ही है सेरी के अदिलचर रेसम से संबंधित है और सबरी माला मंदिर सबरी माला मंदिर करेंट में भी इंपार्टेंट है यह कहां पे इस्थित है अभी सुप्रीम कोट ने सभी आईबर की महिलाओं को इस मंदिर में प्रवेस करने की इजाज़त दे दी है पहले इसमें सभी महलाओं को प्रवेश की अनुमत नहीं थी यहाँ पे आयप्पा मंदिर है सबरी माला में जहाँ पे सुप्रीम कोट ने अभी हाल में आदेश द्वारा महलाओं को प्रवेश की अनुमत दे दी है भारत में सबसे पुरानी परवत स्रिंखला कौन सी है तो अरावली परवतमाला भारत में सबसे पुरानी परवत स्रिंखला है अगला प्रश्ण है तुल्बुल पर्योजना निमलखित में से किस नदी से संबंदित है यानि कि तुलबुल पर योजना किस नदी पर है? झेलम नदीपे है सरदार सरोवर पर योजना नर्वंदाद नदीपे है मालवीड प्रच्छेब की सबसे प्रमुख், विसेस्ता कौन सी है तो ये सुद्ध छेतरफल है मालवीड प्रच्छेप ये प्योर जियोग्राफी का कोशन है नकी जीयस का तो इसलिए याद रखेगा इसको मालवीड मालवीड प्रच्छेप की सबसे प्रमुखभी से इस्तानिमन खित में सिक्या है तो ये सुद्ध छेतरफल है सुरुपर्थम इंडिया सब्द का प्रयोग भारत के लिए किस भासा में किया गया था इंडिया सब्द की उत्पत्ती इंडस रीवर से हुई है यानि कि सिंधु नदी से इसका प्रयोग सबसे पहले ग्रीक ग्रीक विचारगों ने किया था गहरी जड़ो वाली फसलों के लिए निम्रखित में से कौन सी मट्टी सरवाधिक उप्यूख्थ होती है तो गहरी जड़े वाली फसले जो होती है उनके लिए काली मिट्टी सरवाधिक उप्यूख्थ होती है किस फसल को प्रती हेक्टेयर सर्वाधिक जल किया हो सकता पड़ती है प्रती हेक्टेयर वैसे तो कोई भी फसल बिना जल के नहीं हो सकती है लेकिन गन्ना को सर्वाधिक प्रती हेक्टेयर जल किया हो सकता पड़ती है अगला प्रश्ण है कि खारी नदी जिस अपवाहत अंतर का अंग है वो बंगाल की खाड़ी ये खारी नदी बंगाल की खाड़ी में गिरती है या प्रवाहित होती है वहां से वहां तक छेतफल की दृष्टी से राजस्थान का सबसे बड़ा जिला जैसल मेर है जैसल मेर को जैसा की आप जानते हैं मरुस्थल की रानी भी कहा जाता है निम्खित में से कौन सी जलधारा अट्लांटिक महासागर में प्रवाहित होती है अट्लांटिक महासागर में सूसिमा जलधा प्रवाहित होती है ठंडी तथा भारी वाय द्वारा गर्म एम हलकी वाय के उपर उठा देने से कौन सा वाताग्र जो उत्पन होता है वो क्या कहलाता है ठंडी हवा जो होती है वो भारी होती है और गर्म हवा हलकी होती है तो ठंडी हवा जब चलती है तो वो गर्म हवा को उ धूरी उद्योग या उद्योगों का आधार कहा जाता है कौन सा उद्योग है तो आपको जानने की ज़रत है ये कौन सा उद्योग है जिसको धूरी उद्योग एक्सिस इंडरस्ट्री या बेस आफ इंडरस्ट्री कहा जाता है तो ये लोह इसपात उद्योग है आईरन श्ट कोई भी उद्ध्योग सफल नहीं हो सकता है क्योंकि मसीनरी आधारिक संरशना इन सब के निर्माण के लिए लोहे का प्रयोग सरवाधिक मात्रा में होता है किसे प्रकिर्ति का सुरच्छा वाल्ब कहा जाता है प्रकिर्ति का सुरच्छा वाल्ब, सेफ्टी वाल्ब आप नेचर किसे कहा जाता है, तो ज्वाला मुखी को सेफ्टी वाल्ब कहा जाता है, प्रकिर्ति का सुरच्छा वाल्ब अगला प्रेश्ण है कि कुंद्रे मुख कुद्रे मुख लोह खनिश परियोजना किस राज में है करनाटक में है कुद्रे मुख भारत में खनिश तेल के भंडार किस प्रकार की चट्टानों में पाये जाते हैं तो खनिश तेल के भंडार आवसादी या परद्दार चट्टानों में पाये जाते हैं भारती जलवाई की सबसे महतुपूर विसेस्ता कौन सी है कई विसेस्ताइं दी गई होंगी तो उसमें से जो सबसे महतुपूर विसेस्ता है वो पावनों का विपरीद प्रभाव भारती ये जलवाई की सबसे महतुपूर विसेस्ता है तमिल नाड वा आंधर परदेश के तट का नाम क्या है इंपर्टेंट है तमिल नाड वा आंधर परदेश के तट का नाम क्या है लेकिन छोटा नागपूर का पठार खनिजों में सम्रिध है याद रखेगा खनिज की दृष्ट से छोटा नागपूर का पठार सम्रिध है भारत में मुख्य क्रिसी प्रदार्थ आयात मद है भारत क्रिसी उत्पाद का आयात तो ऐसे नहीं बहुत करता है जो खाद्यान है वो यहां परियाप्त मात्रह में पैदा हो उटपादन होता है, लेकिन जो खाद्य तेल है उसका आयाद करना पड़ता है, यहां के ज़रूरतों को पूरा करना के लिए भारत को यही एक मुख्य पदार्थ है, आयाद मत, कृपिसी उतपादों में खाद्य तेल, नेवल एयर इस्टेशन गरूर कहां पे इस्थित है नेवल एयर इस्टेशन का मतलब यह है कि जो समुद्री सेना है अपनी नौ सेना है उसके पास भी एयर इस्टेशन होता है तो वो कहां पे इस्थित है कोच्ची केरल में इस्थित है तो दोस्तों ये था मांगदर्शन फार सिविल सर्विसेज का भूगोल का पार्ट डू पार्ट टू क्विक रिविजन स्रीज के अंतरगत अन्य और जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट www.markdashan.online पे बिजिट कर सकते हैं इसके हलावा हमारा फेस्बुक पेज है मांगदर्शन फार सिविल सर्विसेज आप उसको जोईन कर सकते हैं मांगदर्शन.online से हमारा फेस्बुक पेज भी है तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद नमस्कार